पंजाब पुलिस ने दावा किया कि उसने सिद्दू मूसेवाला हत्याकांड के दो आरोपियों मनपीट सिंग मनू और जगरूप रूपा को मुढभेड में मार गिराया पुलिस के मताबिक दोनों आरोपी अमरिट सर में अटारी बॉर्डर के खरीब एक गाहों में चिपे थे पुलिस ने उस पूरे इलाके को घहर लिया मकान से थोड़ी दूर सडक पर पुलिस के जवानों ने मूर्चा समाल लिया और वहाएं इक बड़े इलाके में नाक बंदी कर दी सडक के दोनों तरफ से किसी के भी आने जाने पर रोग लगा दी गई इसके बाद पुलिस के जवानों ने खेत में बने मकान के नजदीक जाने की कोशिश की लेकिन ये उनके लिए इतना असान नहीं हुआ क्योंकि मकान में चिपे मनपीत मनू और जगरूब रूपा ने मकान के अंदर से पुलिस वालों पर गोलियों की बोचार कर दी पुलिस के जवानों ने भी तेजी से पुजिशन लेते हुए मकान की तरफ गोलियां बरसानी शुरू कर दी दोनों तरफ से हो रही गोली बारी के पीच पुलिस मनपीत मनू और जगरूब रूपा को सरेंडर करने की चेतावनी भी देती रही लेकिन सिद्धू मुसेवाला अत्याकांड के दोनों आरोपियों पर पुलिस की चेतावनी का कोई एसर नहीं दिखा वो मकान के अंदर से रुक रुक कर पुलिस के जवानों पर फाइरिंग करते रहे और इसी वज़े से सुबह करीब सबाद 10 बज़े शुरू हुई मुढबेर दोपहर तक पहुंच गई इस बीच दोनों आरोपियों से मकाबला कर रही पुलिस के लिए एक और परिशानी ये थी कि कहीं वो दोनों भाग कर पाकिस्तान ना चले जाए क्योंकि जिस इलाके में वो छिपे हुए थे बताया गया कि वहां से पाकिस्तान की सीमा महज 10 किलो मीटर दूर थी यानि मौका पाने पर मुसेवाला की हत्या के दोनों आरोपी भाग कर पाकिस्तान में गुश सकते थे जिसे रोकने के लिए पंजाब पुलिस ने पाकिस्तान की सीमा की ओर जाने वाले रास्तों और खेतों को दो किलो मीटर के दायरे में पूरी तरह से सील कर दिया इसकी साथ ही BASF को भी अलर्ट कर दिया गया उधर दूसरी तरफ मकान में छिपे मनपरीत और जगरूप ने फाइरिंग जारी रखी इस बीच पुलिस की एक टीम उस मकान की चट पर पहुँच गई जहां से दोनों आरोपी फाइरिंग कर रहे थे क्योंकि सुबह शुरू ही मुटभेड को करीब 6 घंटे हो चुके थे और पंजाब पुलिस जल से जल इस ऑपरेशन को खत्म करना चाहती थी और इसी लिए पुलिस की एक बड़ी टीम को उस मकान तक भीजा गया वहाँ पहुचने के बाद पुलिस वाले मकान की छट पर चड़ गए पंजाब पुलिस के मताबिक इसके बाद ही मनप्रीत मनू और जगरूप रूपा को मार गिराने में कामियाबी मिली दोनों आरोपियों को ढेर करने के बाद पुलिस ने मकान के उस कमरे से एक एक 47 राइफल परामत की जहां मनप्रीत मनू और जगरूप रूपा छिपे थे इसके साथ ही उस कमरे से एक पिस्तॉल और एक बैक भी वरामत किया गया पुलिस के मताबिक इस मुटभेड में तीन पुलिस वाले गायल भी हुए और मुटभेड खत्म होने के बाद पुलिस के डीजी पी गौरव यादव भी मौके पर पहुँचे और उन्होंने पुलिस वालों की पीठ थप थपाई क्योंकि सिद्धू मुसेवाला की हत्या के बावन दिन बाद पुलिस ने उन आरोपियों को धेर करने का दावा किया जो पंजाब में ही रहकर पुलिस को चक्मा दे रहे थे और कुछ दिनों पहले ही एक ऐसी तस्वीर भी सामने आई थी ये तस्वीर पंजाब के मोगा की बताए गई थी जो वहां के एक इक इलाके में लगे सीसी टीवी कैमरे में रिकॉर्ड हुई थी तस्वीर 21 जून की थी जिसमें दो लोग मोटर साइकल पर बैठ कर जाते दिखाए दिये थे दावा किया गया था कि वो दोनों मनपरीत मनू और जगरूप रूपा ही थे यानि मुसेवाला की हत्या के 24 दिन बाद तक दोनों पंजाब में छिपे थे 21 जून की तस्वीरे सामने आने के बाद पुलिस के सूत्रों ने बताया था कि मोगा से दोनों तरन तरन की तरफ भाग गए थे और अब 52 दिन बीतने के बाद सिद्धू मुसेवाला की हत्या के दोनों आरोपियों को पंजाब के अमरिट सर के गाउं में मार गिरा गया और माना जा रहा है कि इसमें भी पुलिस के लिए बड़ी काम्याबी कि लॉरेंस बिश्णोई के बेहत करीबी मनप्रीट सिंग मनु को धेर करना क्योंकि मनप्रीट सिंग मनु ही वो चहरा थे जिसके बारे में कुछ रोज पहले दिल्ली पुलिस के सूत्रों से एक चौकाने वाली जानकारी सामने आई थी और वो ये कि मनप्रीज सिंग मन्नू ही वो शूटर था जिसने 29 मई को सिद्धू मुसेवाला पर पहली गोली चलाई थी हाला कि दिल्ली पुलिस के सूत्रों के मताबिक हत्यकान के वक्त वहां कुल 6 शूटर मौजूद थे लेकिन शूटर मनप्रीज सिंग मन्नू ने सिद्धू मुसेवाला को पहली गोली मारी थी पुलिस के मताबिक मनप्रीज सिंग मन्नू को पहली गोली चलाने के लिए इसलिए कहा गया क्योंकि वो लॉरेंस बिश्णोई और गोल्डी बराड का सबसे वफादार और सबसे खतरनाक शूटर था